हेलो एवरीवन, JAI BHOLENATH। I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और खुश होंगे। आज हम रीडिंग करेंगे कि भगवान जो है आपके लिए उनकी नेक्स्ट प्लानिंग क्या है, आपके जीवन में जो कुछ हो रहा है उसके लिए भगवान नेक्स्ट उन्होंने क्या प्लान बनाया है, ठीक है। और दो तीन बातें याद रखिए, ये एक टाइमलेस रीडिंग है, आप इस रीडिंग को कभी भी देख सकते हो। दूसरा ऑल साइन वालों के लिए है, ठीक है, और जनरल रीडिंग है। चलिए यहाँ पर जितना भी साइन मैं देख पा रही हूँ, okay, all sign, all sign का मतलब होता है कि सारे के सारे साइन के लिए हैं। अगर कार्ड्स के थ्रू कुछ साइन नहीं आ रहे हैं, मैं नहीं बोल रही हूँ, इसका मतलब ये रीडिंग उनके लिए नहीं है। दूसरा टाइमलेस का मतलब होता है कभी भी इस वीडियो को खोल के देखो, इसमें आपके लिए कोई मैसेज होगा, ठीक है। यहाँ पर जो साइन आ रहा है वो है Capricorn, Taurus, Virgo, Aries, Leo, Sagittarius, ठीक है। ओके, लिब्रा बहुत स्ट्रांगली यहाँ पर है। Let's see, guilt, service, okay, और दो तीन कार्ड लेते हैं। दो दो बार आपके लिए साइलेंस आया है, ठीक है। कहीं ना कहीं ये मेजर चीज़ जो है एंड लीडरशिप। और एंजल आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं एक बार देख लेते हैं। अबंडेंस, ओके, चलो। ओके गाइज, um, एक चीज़ जो मुझे यहाँ पर दिख रही है, मुझे यहाँ पर समझ आ रहा है, आप लोगों को वो पहले बताऊंगी। uh, सबसे पहले मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है साइलेंस यहाँ पर दो दो बार आया है। शायद गॉड बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आपके जीवन में जो हो रहा है या फिर होने वाला है, उन्होंने एक प्लान बनाया है, उसके तहत ये सब हो रहा है और उसके लिए आपको परेशान नहीं होना है, उसमें बाधा नहीं डालना है। जैसे चीज़ें हो रहा है चीज़ों को वैसे ही होने देना है, ठीक है। और जो हो रहा है आपकी लाइफ में वो सही होगा, ठीक है। साइलेंस कभी-कभी ये बताता है कि इंटरफियर ना करना, एक तरीके से कुछ ना बोलना, चुप रहना। तो मुझे यहाँ पर दूसरे कार्ड के साथ अगर कंबाइन करके मैं देखूँ, मुझे ये समझ आ रहा है यहाँ पर। पर भगवान क्या मैसेज देना चाहते हैं ये एक्चुअली में किसी को समझ नहीं आता है जब तक नहीं होता है। फिर भी मुझे अभी तक यही समझ आ रहा है तो मैं आपको बोल रही हूँ। यहाँ पर नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड बता रहा है कि आपकी लाइफ में आ, आप जो है बहुत डर डर के इन दिनों रह रहे हो कुछ चीज़ों में, ठीक है। जैसे कि काश ये चीज़ हो जाए, काश वो चीज़ हो जाए, आप चाहते नहीं हो वो चीज़ हो, लेकिन आपकी लाइफ में वो चीज़ हो रही है। या फिर आ, कोई भी आप जो है पर्टिकुलर सिचुएशन में कोई पर्टिकुलर चीज़ को आप बहुत ज़्यादा होल्ड करके रख रहे हो और आप उस चीज़ को छोड़ना नहीं चाहते, आप डर रहे हो ये चीज़ अगर हो जाएगा तो कैसे होगा, वो चीज़ नहीं होगा तो कैसे होगा। आ, मुझे लगता है कि थोड़ा सा काम डाउन हो जाइए, ठीक है। कहीं ना कहीं भगवान ने आपके लिए बहुत अच्छी प्लानिंग्स आगे बनाया है, ठीक है। अगर आप इसी तरीके से इनसिक्योर फील करेंगे या फिर अपनी बातों को रखना सबके सामने डरेंगे या फिर अपनी बातों को नहीं रखेंगे, या फिर आपको जो लगे लग रहा है कि मेरे लाइफ में जो भी हो रहा है ख़राब हो रहा है, एक चीज़ याद रखें, ये जो सारी चीज़ें हैं ये सिर्फ आपका वहम है, ठीक है। क्योंकि आपके आसपास जो लोग हैं वो इतने ज़्यादा ख़राब एक्चुअली है नहीं। मे बी आपने कुछ ऑलरेडी पास्ट की चीज़ों में या फिर पास्ट में कुछ ऐसी चीज़ें फेस किया होगा जिससे आपको अच्छा नहीं लगा होगा, परेशानी हुई होगी और इसी वजह से जो है आप अभी हर एक चीज़ को अवॉइड करना चाहते हो। बट आपकी चारों ओर जो चीज़ें हैं वो इतने ख़राब नहीं हैं जितना आप डर के ख़राब कर रहे हो, ठीक है। अगर मैं पर्सनल लाइफ की तरफ आऊँ, मुझे यहाँ पर फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड दिखाता है कि आप चाहो आप ना चाहो, कहीं ना कहीं बहुत सारे लोगों के लिए यहाँ पर मुझे शादी होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। जैसे कि आप चाहो अच्छे से हो जाए, नहीं चाहो तो कहीं ना कहीं फैमिली प्रेशर से हो जाए, लेकिन मुझे होता हुआ दिख रहा है। उसके अलावा एनी काइंड ऑफ सेलिब्रेशन मुझे दिख रहा है, ठीक है। कोई भी रीज़न की वजह से घर में हो, मुझे सेलिब्रेशन दिख रहा है एक, ठीक है। दूसरा मुझे यहाँ पर ऐसा दिख रहा है, अगर अभी आपके लिए वेडिंग बेल नहीं बज रहा है, आपको पता है अभी नहीं होगा, तो एक चीज़ मैं कहीं ना कहीं बोलूँगी कम्युनिटी, ठीक है। कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि गॉड का प्लानिंग्स है कि आपका अगर कुछ काम अटक रहा है, कुछ चीज़ें अटक रही हैं, वो चीज़ आपकी हो जाएगी through your phone, through your communication. आप लोगों से ठीक से बात करो, आपका वो काम हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर और एक चीज़ यहाँ पर बोला जा रहा है कि आ, कहीं ना कहीं वो चाहते हैं कि आप हर एक चीज़ को मैच्योरली हैंडल करो। आ, कहीं ना कहीं भगवान चाहते हैं आप जो है अपने ओपिनियंस बहुत स्ट्रांगली दुनिया के सामने, सबके सामने रखो, फैमिली के सामने रखो, या फिर जिसके सामने चाहते हो रखो। अगर आपकी बातें नहीं सुनी जा रही है, ठीक है ना, क्योंकि आप नहीं रख रहे हो तो ज़्यादातर प्रॉब्लम वही हो रहा है, ठीक है। तो बी स्ट्रॉन्ग और जितना हो सके बोलो अपने प्रॉब्लम्स को। आ, उससे ही क्या होगा कि आपकी काफ़ी सारी you know ये जो सेलिब्रेशन मोमेंट आ रहा है, जो आपकी मर्ज़ी से नहीं हो रहा है, मर्ज़ी से होगा, ठीक है। या फिर अपनी बातें बोलने से काफ़ी सारी चीज़ें आपकी सपोर्ट में जाएंगी, ठीक है। दूसरा ये तो पर्सनल लोगों के साथ रिश्ता हो गया, या फिर आपके पर्सनल लाइफ की चीज़ें हो गई। इन प्रोफेशनल लाइफ काम में यहाँ पर king of pentacles and four of pentacles and queen of pentacles है। बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं ये तीनों कार्ड में देख के बता सकती हूँ, आप चाहे मेल हो, आप चाहे फीमेल हो, ठीक है। भगवान जो है उनका एक ही लक्ष्य है, अल्टीमेटली आपको लाइफ में अपने करियर में सक्सेस दिलाना, ठीक है। आ, कहीं ना कहीं वो प्लान कर रहे हैं और वो आपको कैसे पता चलेगा कि वो प्लान कर रहे हैं आपके लिए? अगर इस वक्त आपके दिमाग में कोई प्लानिंग है, आप डायरेक्टली उस चीज़ को प्लान नहीं कर रहे हो, भगवान भी आपके साथ उस चीज़ को प्लान कर रहे हैं। सपोज़ आप कोई इंटरव्यू के लिए तैयारी कर रहे हो, कोई जॉब में प्रमोशन के लिए तैयारी कर रहे हो, ट्रांसफ़र के लिए तैयारी कर रहे हो, करियर से रिलेटेड कुछ भी अगर आप इस टाइम पे तैयारी कर रहे हो, कुछ प्लान कर रहे हो, तो एक चीज़ याद रखिए, इस वक्त आपके साथ साथ भगवान भी आपके लिए प्लानिंग कर रहे हैं उस चीज़ में आपको सक्सेस देने का, ठीक है। ऑल the best आपको बोलूँगी, क्योंकि जहाँ पर आपके साथ भगवान है वहाँ पर आपकी तैयारी कभी भी गलत नहीं हो सकती है, ठीक है। एक चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है, जैसे in future, in near future, क्योंकि हम हमेशा देखते हैं नियर फ्यूचर में आपको क्या मिलने वाला है, भगवान नियर फ्यूचर के लिए क्या प्लान कर रहे हैं। इन नियर फ्यूचर जो आपका था ना पैसे को लेकर, अगर कुछ हलचल हलचल थी लाइफ में, कुछ परमानेंट नहीं हो पा रहा था, तो I think आपको वो उस तरीके की परमानेंसी मिल जाएगी, ठीक है। और कहीं ना कहीं बहुत सारे लोग यहाँ पर अपनी खुद की प्रॉपर्टी या फिर घर बनाना चाहते हैं, ठीक है। तो आ, मुझे उसमें आ, बहुत आपको सक्सेस मिलता हुआ दिख रहा है। मुझे अचानक से नंबर फोर का एक मैसेज आया, फोर लाख, ठीक है। हो सकता है इस टाइम आप में से बहुत सारे लोगों को आ, उनकी उनके अकाउंट में फोर लाख कैश ही हो या फिर फोर लाख के कुछ चीज़ों के लिए चाहिए या फिर आसपास उसी अमाउंट, पता नहीं मुझे पता नहीं स्पिरिट गाइड की तरफ से ये मैसेज आया तो मैंने आपको बोला। हो सकता है किसी स्पेसिफिक इंसान के साथ रेजोनेट करे, लेकिन कुछ लोगों के लिए है। दूसरा मुझे आपके करियर के लिए एक बैक सपोर्ट आपको मिलता हुआ दिख रहा है। इवन अगर अभी तक आप you know किसी का एक हेल्प चाहते हो अपने करियर में कुछ चीज़ें अचीव करने के लिए, you know मुझे आपको एक बैक सपोर्ट दिख रहा है। दूसरा मुझे दिख रहा है कि आप अपने करियर को लेकर ना बहुत ज़्यादा पैशनेट हो, आप जो भी हो यहाँ पर, खास करके अगर कोई मुझे वर्किंग लेडी आप देख रहे हो, मुझे लगता है आप अपने करियर को लेकर बहुत ज़्यादा पैशनेट हो। जॉब अगर करते हो तो आपका जॉब, आपका करियर आपके लिए बहुत महत्व रखता है, ठीक है। और आप आने वाले दिनों में भी उसको और ज़्यादा मेहनत करके ग्रो करोगे एंड ये आपका होगा भी। आप अपने आँखों के सामने अपने काम की रिवॉर्ड मिलता हुआ देखोगे, आपको सक्सेस मिलता हुआ, आप ग्रो करते हुए देखे जाओगे, ठीक है। क्योंकि आपका आपके काम के प्रति पैशन है, लेकिन आप इनसिक्योर भी हो कि आप जो मेहनत कर रहे हो उसका रिजल्ट आपको ना मिल के कहीं किसी और को ना मिल जाए। Don't worry about it, आपको ही मिलेगा, ठीक है। दूसरा यहाँ पर मुझे लगता है कि डेफिनेटली गॉड चाहते हैं कि आप ट्रस्ट बना के रखो, ठीक है। uh, आप जिस भी दौर से गुजर रहे हो, जिस भी वक्त से गुजर रहे हो, जो भी ख़राब सिचुएशन से गुजर रहे हो, वो चाहते हैं जितना हो सके ट्रस्ट, बिलीफ बना के रखो। वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आप अगर उम्मीद हार जाते हो कहीं ना कहीं, आप एक्सपेक्ट अगर उसी चीज़ को अगेन नहीं करोगे, आप उस चीज़ को अट्रैक्ट नहीं करोगे। जैसे हम लॉ ऑफ अट्रैक्शन का नॉर्मल क्या होता है, हम जो एक्सपेक्ट करते हैं ये होगा या फिर ये होने वाला है, हम उस चीज़ को अट्रैक्ट करते हैं। और जब आप एक्सपेक्ट करना बंद कर दोगे, मतलब ट्रस्ट करना बंद कर दोगे, बिलीव नहीं रहेगा, तो आशा भी नहीं रहेगी कि ये चीज़ मेरी होगी और आप उसको अट्रैक्ट करना बंद कर दोगे, ठीक है। तो जितना हो सके भरोसा रखने की कोशिश करो भगवान पे कि आज नहीं तो कल ये देंगे मुझे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर आपके लिए बोला जा रहा है बियॉन्ड इल्यूजन। आपको इस वक्त जो अपने करियर में दिख रहा है, जो शोकेस हो रहा है, वो सच नहीं है। हो सकता है आपको करियर क्या, आपकी लाइफ में जो भी सिचुएशन आपके लिए चल रहा है, पर्सनल प्रोफेशनल लव लाइफ में, हेल्थ में, जो कुछ भी आपको जैसे लग रहा है कि ये जो चीज़ मेरे साथ हो रहा है यही मेरी लाइफ है एंड ऐसा ही होगा, बट ये गलत है। आपको इस चीज़ का सिर्फ एक इल्यूजन है, ठीक है। इल्यूजन क्या होता है, जो चीज़ एक्चुअली सच में नहीं होता है बट हमें फील होता है कि ऐसा ही होगा, यूँ ही होगा, ठीक है। इस तरीके की इल्यूजन आपके दिमाग में है।
लेकिन ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। जो गलत चीज़ें आपके सामने आ रही है, जो ऑब्स्टैकल्स आ रहे हैं, ठीक है ना, यही वर्ड मुझे सही लगेगा, जो ऑब्स्टैकल्स आ रहे हैं, जो भी चीज़ें आपकी ग्रोथ को रोक रही हैं, वो चीज़ें एक्चुअली में आपके लिए एक इल्यूजन है। इतना बड़ा प्रॉब्लम है नहीं, आप ये एक ब्रेक थ्रू है, ठीक है ना। मतलब जो ऑब्स्टैकल्स आपके लिए आ रहे हैं आप तोड़ के उसको आगे बढ़ोगे। कहीं ना कहीं मुझे लगता है ये ऑब्स्टैकल्स टूटने के लिए ही बने हैं आपके रास्ते में, और इससे जो है आप और ज़्यादा स्ट्रॉन्गर एक्सपीरियंस बनोगे। आपको पता है कि लाइफ में आप जो कुछ जिस प्रोसेस में गुजर कर कुछ पाते हो उसमें आप बहुत कुछ सीखते हो, एक्सपीरियंस करते हो, लेकिन किसी ने बिल्कुल भी मेहनत नहीं की और बनी बनाई उसको मिल जाती है तो उसको कदर नहीं होती है, या फिर उसके पास एक अच्छी you know story नहीं होती है, अपनी लाइफ की एक्सपीरियंस नहीं होते हैं। लेकिन भगवान चाहते हैं आप जो भी पाओगे विथ एक्सपीरियंस पाओ, जो लोगों को इंस्पायर करे, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं इसी वजह से मुझे लगता है कि जो भी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं आपको स्ट्रॉन्गर मेंटली स्ट्रॉन्गर बनाने के लिए, एक्सपीरियंस्ड बनाने के लिए आ रहे हैं, और हर इस चीज़ से आप निकल जाओगे, डोंट वरी अबाउट it, ठीक है। आ, मुझे यहाँ पर कहीं ना कहीं लगता है कि कुछ चीज़ों में आप इस वक्त जो है चुप रहो, कुछ सिचुएशन यहाँ पर बोलने लायक नहीं है। देखो, सबसे पहले रीडिंग में मैंने बोला था कि कुछ सिचुएशन में आप बोलो, ठीक है, तो आपको पता है आपकी सिचुएशन क्या है, ठीक है। यहाँ पर फिफ्टी परसेंट ऐसे लोग हैं जिनको एक्चुअली में चुप रहने की ज़रूरत है, और फिफ्टी परसेंट ऐसे लोग हैं जिनको सही जगह पर बोलने की ज़रूरत है, ठीक है ना। क्योंकि यहाँ पर आपके लिए बोला जा रहा है सही जगह चुनकर अपनी बातें रखो, जहाँ नहीं बोलनी चाहिए सही जगह देखकर चुप रहा करो, ठीक है ना। ये आपके लिए मैसेज है। दूसरा मुझे यहाँ पर लगता है with this guilt and service, कुछ चीज़ों में आपको गिल्ट फील हो रहा है। सपोज़ आपने किसी को कुछ बोल दिया है, किसी को कुछ आ, किसी ने you know कुछ कर दिया है लाइफ में, आपको गिल्ट महसूस हो रहा है, मुझे ये नहीं करना चाहिए था, मुझे वो करना चाहिए था, राइट। आपने गलत किया है तो आपको गिल्ट महसूस हो रहा है, लेकिन उस चीज़ का भार लाइफ के ऊपर ज़्यादा मत लीजिए, ठीक है ना। जितना हो सके इन दिनों चैरिटी हेल्प करते हुए मुझे आप नज़र आ रहे हैं, कहीं ना कहीं गॉड चाहते हैं आप चैरिटी हेल्प इस तरीके की चीज़ों में आओ, ठीक है ना। आपकी जो भी लाइफ पर्पस है उस लाइफ पर्पस को समझो, वो अगर कोई दूसरों की हेल्प के रिगार्डिंग है तो करो, ठीक है ना। भगवान चाहते हैं कम से कम नेक्स्ट कुछ दिनों में आप किसी की हेल्प, किसी की मदद किसी भी तरीके से लेकिन ज़रूर करो।
और करेज दिखाओ, इमर्जिंग जो है करेज की बात करता है और जितना हो सके अपनी अंदर सहनशीलता बढ़ाओ और अपनी बातें सही जगह पर रखने की कोशिश करो। भगवान चाहते हैं आप करेज दिखाओ, हिम्मत दिखाओ। अगेन साइलेंस आया है, मैं अगेन वही चीज़ आपको रिपीट करूंगी, कहाँ बोलना है कहाँ चुप रहना है देखो, ठीक है। विद दिस लीडरशिप यहाँ पर आपके लिए मैसेज है कि भगवान आपको बहुत जल्दी उनकी प्लानिंग के तहत एक लीडरशिप देने वाले हैं, ठीक है। आप you know एक लीडरशिप क्वालिटी आपको देने वाले हैं, जैसे कि आप में एक लीडरशिप क्वालिटी रहेगी तो आप कुछ चीज़ों में जो है सक्सेस आपको मिलेगी, ठीक है ना। आगे बढ़ने की हिम्मत आपको दे रहे हैं। उनका प्लान है कि कुछ चीज़ों में आपको आगे लेकर जाएं, कुछ लोगों से आपको आगे लेकर जाए, ठीक है। यहाँ पर आपके लिए मैसेज आ रहा है लिसन टू योर इंट्यूशन। आपका दिल क्या बोल रहा है वो सुनिए आप। आपका दिल भी नहीं मैं बोलूँगी, आपका जो है बिल्कुल थर्ड आई चक्रा अगर जब ओपन होता है वो हमें कुछ बोलता है। इंट्यूशन मतलब इंस्टिंक्ट आपको क्या बोल रहा है। सारे लॉजिक को छोड़ दीजिए, सारे लोगों की बातों को छोड़ दीजिए, सिर्फ इस पर ध्यान दीजिए कि आपका जो है दिमाग, आपका जो है चीज़ें, इंस्टिंक्ट आपको क्या बोल रहा है, ठीक है, वही काम कीजिए। और फाइनली हमारा कार्ड है अबंडेंस, एंड ये अबंडेंस आपको बोलता है कि लाइफ में जो भी आपको मिलेगा, भगवान जो भी आपको देंगे ज़्यादा से ज़्यादा देंगे, ठीक है। मोर एंड मोर, इस तरीके की वर्ड मुझे आपके लिए आ रहे हैं, जितना हो सके उतना ज़्यादा देंगे, ठीक है। अब कुछ लोग यहाँ पर नेगेटिव कमेंट्स करते हो कि कब देंगे, कब होगा, हर रीडिंग में हम सुनते हैं आ, मिलेगी कब मिलेगी। देखिए हर इंसान का वक्त एक you know एक नहीं होता है, कुछ को पाँच दिन में मिलता है, कुछ को पाँच साल से। मैं अगेन आपको बोलती हूँ, अगर आपको डाउट है कि मैं बहुत टाइम से रीडिंग देख रहा हूँ, चीज़ें नहीं हो रही है, तो मैं सजेस्ट करूँगी किसी से पर्सनल रीडिंग ले। मैं कभी नहीं बोलती मुझसे लीजिए, आपको जिन पे ट्रस्ट है आप उनसे लीजिए, मुझसे लीजिए, किसी और से लीजिए, बस लीजिए, एक बार अपना पर्सनल रीडिंग करवा के देखिए, ठीक है ना। उसके बाद आपको एक क्लैरिटी मिलेगी, समझदारी के साथ आप, और, आप वेट कर पाओगे, ठीक है ना। सो गाइस ये थी आपकी रीडिंग, मिलते हैं अगली रीडिंग पर। Bye guys.